हाय स्टूडेंट, जीआईटी का ऑनलाइन क्लास में आप लोग का स्वागत है। और आज हम लोग सीखने वाले हैं कि Tally Prime में कैसे हम लोग अपनी कंपनी का लोगो लगाते हैं और अपने सेल इनवॉइस पे उसको कैसे शो कराते हैं प्रिंट करके। वह आज की क्लासेस में हम लोग सिस्टमेटिक तरीके से स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे और जानेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि हमेशा जो प्रिंट आउट हम लोग देते हैं वह किसका देते हैं? सेल का देते हैं। तो सेल पे ही, क्योंकि वो बिल हम लोग जो सेल का देते हैं वह किसको देते हैं? अपने कस्टमर को देते हैं। और मैं सोच रहा हूं कि कस्टमर जब भी हमारा बिल ले तो मेरे संस्था का, मतलब मेरी कंपनी का, मेरे फर्म का नाम भी आए और वहां पे लोगो भी दिखाया जाए। तो उसके लिए हमको Tally Prime में क्या करना होता है? लोगो इंसर्ट करना होता है, लगाना होता है। अब इसके लिए क्या स्टेप है, तो चलिए एक एक करके समझते हैं और जानते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए करोगे क्या, आप अपना कंपनी ओपन कर लोगे। तो हमने अपना कंपनी क्या किया है? ओपन किया है। ओपन है कि नहीं जी? ओपन है। अब मैंने कंपनी ओपन कर लिया और कंपनी ओपन करने के बाद से देखिए यहीं पे एक ऑप्शन आता है प्रिंट। कौन सा ऑप्शन आता है जी? प्रिंट। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे आऊंगा और प्रिंट पे क्लिक करूंगा और प्रिंट पे क्लिक करते ही, क्योंकि हमने कुछ खोला तो है नहीं इस समय कि करंट प्रिंट वाला ऑप्शन हाईलाइट होगा, ठीक है, लेकिन फिर भी हम प्रिंटर का सेटिंग करना चाहते हैं। कहाँ जाओ, उसके बाद से देखिए यहीं पे ऑप्शन आता है कॉन्फ़िगरेशन, दिख रहा है आपको? तो आ जाएंगे यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन में और कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद से क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही देखो यहाँ पे ऑप्शन देता है प्रिंटर सेटिंग, दिख रहा है आप लोग को? अब आप लोग को कुछ नहीं करना है, नीचे आना है और नीचे आने के बाद से यहाँ पे लिखा गया है इंक्लूड कंपनी लोगो, ठीक है, applicable to print export email, ठीक है आप लोग को? तो अगर अपनी कंपनी में लोगो, ठीक है, इंक्लूड करना है, दिखाना है प्रिंट करते समय, एक्सपोर्ट करते समय, ईमेल करते समय, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, इसको यस करना होगा। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है। हम क्या करेंगे यहाँ पे, इंटर बटन दबा के यस कर देंगे। अब यस करने के बाद से कंपनी हमारा ओपन है, फिर से इंटर बटन दबाएँगे और देखो फिर से मैसेज आ गया इंक्लूड कंपनी लोगो, और यहाँ पे मैसेज आया है applicable to print export email. ठीक है, तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको भी यस करना है। क्या करना है? यस करना है। और यस करने के बाद से फिर से देखो मैसेज आया इमेज पाथ और इमेज फाइल नेम। तो सबसे पहले आपका, आप कहाँ पे उस इमेज को रखे हो, उस इमेज पाथ को सेलेक्ट करोगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आता हूँ और अपना लोगो इंसर्ट करता हूँ। तो देखो सबसे पहले लोगो लाना है, ये देखो हमारा यही लोगो है ना, राइट क्लिक करेंगे और सेव करेंगे और लोगो के नाम से देखो डाउनलोड में सेव हो रहा है, सेव कर दिया। अब आएँगे फिर से टैली में। टैली में आने के बाद से यहीं पे देखो हमको सेलेक्ट करना होगा, सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव, मतलब कहाँ पे किस ड्राइव में रखे हैं वह ले लेंगे। उसके बाद से कहाँ पर रखे हो, सी ड्राइव में, डी ड्राइव में, डेस्कटॉप पे या डॉक्यूमेंट्स में या डाउनलोड में, कहाँ पर रखा है, डाउनलोड में। डाउनलोड ले लेंगे, किस नाम से सेव है, लोगो। तो यहाँ पे आएँगे कहाँ पे, लोगो में, और यहाँ पे लोगो सेलेक्ट करेंगे और देखो लग गया है। फिर से इंटर बटन दबाओगे तो फिर से वही देखो बताया जा रहा है कि यहाँ पे क्या क्या मेंशन किया गया है, समझे। और देखो यहाँ पे बताया जा रहा है कि only BMP and JPG file format are supported, ठीक है ना आपको, मतलब जेपीजी और बीएमपी फाइल ही सपोर्ट करेगा। और देखो यहाँ पे बताया जा रहा है recommended file size in the, ठीक है, 96 पिक्सल से लेके 80 पिक्सल तक होना चाहिए, ठीक है, इसका रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट उतना है, कोई दिक्कत नहीं है, आप आसानी तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हो। अब बस कुछ नहीं करोगे, बस क्या करोगे, कंट्रोल ए करके सेव किया और इसके बटन दबा के बाहर आ जाएँगे। ठीक है बाबू, बाहर आ गए। अब चलो मैं आता हूँ और एक सेल का एंट्री पास करता हूँ और देखता हूँ लोगो इंसर्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो सिंपल है, आपको आना है कहाँ पे, वाउचर में, और वाउचर में आने बाद से दबाते हैं या फेड बटन और कंप्यूटर एम्पायर को ही सेल कर दिया। सेल्स लेजर क्या करेंगे, अल्ट सी, उसके बाद sales local under group sales account जो आइटम उन्हें इतना खरीदा उसी को बेच देते हैं। और कितने में खरीदा चेक करना पड़ेगा ना। अल्टियस ग्यारह सौ एक रुपया, सत्तर पैसा, बोलो। यह फ़ायदा होता अल्टियस पढ़ाया था ना हाल ही में, यह पता चल गया हमको तुरंत। वही हमने क्वांटिटी ले लिया एक और बेच रहे हैं बारह सौ। हो जाएगा। अब आएँगे सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स। आ गया। अब आने के बाद से इसको प्रिंट करना हमको। अब पेज बटन दबाएँगे, फिर से वापस आ जाएँगे और हमको चेक करना है। वो सिंपल है। क्या करना है आपको? अल्ट के साथ जी, अल्ट के साथ पी, करेंट प्रिंट और आ जाओ प्रीव्यू, देखते हैं लोगो आया कि नहीं आया। आया। ऐसे सनसाइन का है तो सनसाइन का जैसा वैसा आया है, मेरा जैसा वैसा आया है। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे लोगो इंसर्ट करा सकते हो, बहुत अच्छा है। ठीक है, साइड में है और आप आसानी तरीके से ऐसे काम कर सकते हो, क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। हो जाएगा बाबू, कोई दिक्कत नहीं है ना। लिख लो आप लोग कहाँ कहाँ जाएँगे, कैसे जाएँगे।